नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study I Q education platform में। आज जुडिशरी की सीरीज में हम देखेंगे anti defection law क्या होता है। आप लोग हमेशा एक क्वेश्चन पुट अप करते रहते हैं कि अगर एक मेंबर ऑफ parliament या एमएलए दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लेता है तो उसको anti defection law में क्यों चार्ज किया जाता है, या फिर कई बार हमने देखा है कि दो से तीन मेंबर्स जो हैं वो अगर ज्वाइन कर लेते हैं तो क्यों उनको चार्ज नहीं किया जाता। तो अलग-अलग इसके इंस्टेंसेस हैं, जानेंगे इस सीरीज में। अगर आप स्टेट जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके कोर्सेज आप हमारे यहाँ से परचेज कर सकते हैं। कोर्सेज नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं। कोर्सेज Prelims और मेंस दोनों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किए गए हैं। इसके अलावा आप study iq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरी जितनी भी वीडियोस आती हैं उन सबके पीडीएफ आप मेरे Telegram channel at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या है आपके पास। अगर आप बात करें फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 जो राजीव गांधी गवर्नमेंट लेके आई थी, उन्होंने एक शेड्यूल 10 ऐड किया आपके कॉन्स्टिट्यूशन में। अब अपने कॉन्स्टिट्यूशन में एक शेड्यूल 10 ऐड होता है और उसमें लिखा जाता है कि कौन-कौन सी चीज़ों को हम डिफेक्शन मानेंगे और क्या-क्या डिफेक्शन जो है नहीं होगा। साथ ही साथ डिफेक्शन की क्या डेफिनेशन होगी, डिफेक्शन के केस में स्पीकर के पास क्या पावर्स होंगी और सुप्रीम कोर्ट जो है वो जुडिशियल रिव्यू कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो इन्हीं सारी चीज़ों को हम देखेंगे और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि क्यों ये लॉ होने के बाद भी इतनी क्राइसिस आपको इस पूरे के पूरे पॉलिटिकल सेटअप में दिखती रहती है। अब ये लॉ लाने के पीछे का एक कारण देख लेते हैं, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देख लेते हैं। बात है 1967 की। कहा जाता है 1967 में पहली बार ऐसा हुआ कि देश भर में नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट जो है स्टेट्स में बनने लगी थी। इनफैक्ट यहाँ तक कहा जाता है कि वेस्ट बंगाल से पंजाब तक आप बिना कांग्रेस के स्टेट को क्रॉस किए पहुंच सकते थे, जबकि एक समय ऐसा था कि पूरे देश में सिर्फ कांग्रेस की सरकारें होती थी। अब ऐसे में रीज़न यही था कि बहुत सारे कांग्रेस के एम एल एज जो हैं वो डिफेक्ट होके इधर उधर की नई रीजनल पार्टीज को ज्वाइन कर रहे थे। अब उसी में जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, एक जो एक, एक बात भी आई और एक मैगजीन भी कहा जाने लगा, एक जुमला भी कहा जाने लगा कि आया राम गया राम ये चल रहा है यहाँ पे, और इस आया राम गया राम को रोकना पड़ेगा। तो देखते हैं ये आया राम गया राम की प्रैक्टिस हुई कैसे और कैसे इसका नाम पड़ गया, इस पूरे डिफेक्शन का नाम पड़ गया, हॉर्स ट्रेडिंग का नाम पड़ गया, या फिर फ्लोर क्रॉसिंग का नाम पड़ गया आया राम गया राम। अब यहाँ पे कहा जाता है गया लाल जी थे, गया लाल जी ने 15 दिन में एक ही पॉलिटिकल पार्टी को दो बार वापस ज्वाइन किया, यानी वो, वो कांग्रेस से यूनाइटेड फ्रंट में गए, यूनाइटेड फ्रंट से कांग्रेस में आए, फिर से वो यूनाइटेड फ्रंट में गए और फिर कांग्रेस में वापस आ गए। तो ऐसा उन्होंने 15 दिन में लगभग 4 बार पॉलिटिकल पार्टीज को चेंज कर दिया और तभी कहा गया कि गया लाल जी जो कांग्रेस से चले गए थे वो गया लाल जी अब कांग्रेस में वापस आ गए। तो वहां से एक ये एक, एक, एक क्लॉज बन गया, वहां से एक, एक, एक नारा बन गया कि गया लाल जी जो थे अब वो वापस आ गए हैं। तो इसी को कहा जाने लगा, मीडिया ने इसको कहने लग गई कि ये आया राम गया राम है। यानी जब भी आप पढ़ें कि टर्म आया राम गया राम तो आप समझ जाएंगे कि बात हो रही है यहाँ पे डिफेक्शन की। तो अब <clears throat> इस आयाराम गयाराम वाले सिनेरियो को रोकने के लिए इंदिरा गांधी गवर्नमेंट को कुछ स्ट्रिंजेंट लॉज लाने थे। इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने एक वाई बी चव्हाण कमेटी को स्टैब्लिश किया और साथ ही साथ कांग्रेस के बाकी मेंबर्स का भी मानना था कि अगर इस तरह से सारे एमपीज टूट टूट के दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज में जाने लग गए तो फिर कांग्रेस का तो वजूद ही खत्म हो जाएगा और साथ ही सारे मेंबर ऑफ parliament जो हैं वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज ले जाएंगी, एमएलएज दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज ले जाएंगी और कांग्रेस जो है वो गवर्नमेंट नहीं बना पाएगी। अब इसी के लिए उन्होंने एक लॉ लाने की कोशिश करी, लेकिन क्योंकि कांग्रेस के पास राज्यसभा में मेजॉरिटी नहीं रही तो काफ़ी मशक्कत के बाद ये लॉ फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985, जब कांग्रेस के पास एक अच्छी मेजॉरिटी थी हाउस में, तब लाया गया। 67 से कोशिश जारी थी, 85 में जाके फाइनली एक टेंथ शेड्यूल जो है वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा गया। जैसे कि आप देख पा रहे हैं वाई बी चव्हाण पैनल ने सजेस्ट किया ऐसा लॉ होना चाहिए। इससे पहले यहाँ पे आप देखेंगे कि जनता पार्टी गवर्नमेंट भी लेके आती है, कांग्रेस भी ट्राई करती है कि इस तरह के डिफेक्शन को, पॉलिटिकल डिफेक्शंस को लॉ के थ्रू रोका जा सके, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और फाइनली 85 में जाके हुआ। आगे देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे क्या प्रोविजंस हैं जिससे डिस्क्वालिफिकेशन को एड्रेस किया जाता है, डिस्क्वालिफिकेशन किया जाता है। Article 102 कॉन्स्टिट्यूशन का, Article 191 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, ये दोनों बात करते हैं disqualification of member of parliament as well as 191 बात करता है disqualification of member of legislative assembly. तो इनके डिस्क्वालिफिकेशन की बात की जाती है। यहाँ पे अगर आप डिफेक्शन लॉ की बात देखेंगे तो anti defection law में यही लिखा हुआ है कि कोई भी एमपी जो है या एमएलए जो है अपनी पॉलिटिकल पार्टी की मेंबरशिप छोड़ के दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेता है तो उसको हम एंटी डिफेक्शन मानेंगे, उसको हम डिफेक्शन मान के एंटी डिफेक्शन में चार्ज करेंगे। साथ ही साथ अगर आपने देखा होगा कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो हाउस में विप इशू करती हैं। विप का मतलब होता है किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में वोट देना, किसी एक लॉ के लिए वोट देना, लॉ के अगेंस्ट वोट देना। अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का सिटिंग एमपी या एमएलए अपनी पॉलिटिकल पार्टी के अगेंस्ट वोट दे देता है, जैसा कि अगर हाईकमांड ने कहा है कि इस बिल के फॉर में वोट दो, लेकिन वो उस बिल के अगेंस्ट में वोट दे देता है, तो भी उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकेगा। ठीक है, तो उसको पार्टी से निकाल दिया जाएगा एंटी पार्टी एक्टिविटीज के लिए और उसके लिए भी ग्राउंड्स हो जाएंगे डिस्क्वालिफिकेशन के। साथ ही साथ कोई इंडिपेंडेंट पर्सन है, कोई इंडिपेंडेंट एमपी है, तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेता है, उसको भी हम मानेंगे कि यहाँ पे उसने भी डिफेक्शन किया है। और कोई भी राज्यसभा का एमपी है वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेता है अपने नॉमिनेशन के छः महीने के बाद, यानी कोई नॉमिनेटेड मेंबर है वो पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करता है और छः महीने खत्म होने के बाद, अपने छः महीने के बाद वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेता है या किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेता है, तो फिर वहां पे भी ग्राउंड्स ऑफ डिफेक्शन क्लियर हो जाएंगे और वहां पे भी डिफेक्शन कर दिया जाएगा। अच्छा, यहाँ पे anti defection law में एक चीज अलग रखी गई है। अगर आप Article 102 देखेंगे तो 102 में डिस्क्वालिफिकेशन की पावर प्रेसिडेंट को दी गई है, लेकिन इस anti defection law में डिस्क्वालिफिकेशन की पावर स्पीकर या चेयरमैन ऑफ राज्यसभा को दी गई है।
जिस भी हाउस में डिस्क्वालिफिकेशन होना है, डिफेक्शन का केस है, वहीं के चेयरपर्सन इसको डिसाइड करेंगे। तो बाकी चीज़ों में आप देखेंगे कि प्रेजेंट करते हैं और इस केस में स्पीकर करेंगे। अब कुछ एक चीज़ें जो हैं वो डिफेक्शन से बाहर रखी गई हैं, उन्हें हम डिफेक्शन नहीं मानते, एक्सेप्शन कहते हैं। दो पॉलिटिकल पार्टी का मर्जर हो जाएगा तो उसमें ऑब्वियसली बात है इधर से एमपीज उधर चले जाएंगे, डिफेक्शन नहीं माना जाएगा। दो पॉलिटिकल पार्टीज का मर्जर होता है और कुछ एमपीज अलग रहना चाहते हैं, वो कहते हैं हम इस पॉलिटिकल पार्टी के साथ मर्जर नहीं करेंगे, बीजेपी कांग्रेस का मर्जर हो जाए और कुछ लोग कहें नहीं हमें कांग्रेस में नहीं जाना है, ठीक है, और वो अपनी अलग पॉलिटिकल पार्टी ढूंढ लें, या हमें बीजेपी नहीं जाना है अलग पॉलिटिकल पार्टी बना लें, तो वो डिफेक्शन नहीं माना जाएगा। साथ ही साथ एक और यहाँ पे केस है कि अगर टू थर्ड किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के लेटेस्ट से तीन एमपीज अभी लोकसभा में है, उसमें से दो एमपीज दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं तो उसको भी डिफेक्शन नहीं माना जाएगा। ये हमने गोमंतक पार्टी के केस में गोवा में देखा कि वहां के तीन एमएलए में से दो एमएलए बीजेपी ज्वाइन कर चुके हैं, तो फिर ऐसे में उनको डिफेक्शन नहीं माना जाएगा। अभी चिराग पासवान के केस में भी हो रहा है कि पांच एमपीज जो हैं वो या तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी चले जाएंगे या अपनी पॉलिटिकल पार्टी बना लेते हैं, तो वो भी डिफेक्शन नहीं माना जाएगा। इसको नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट से रखा गया। ओरिजिनल जो anti defection law था उसमें ये नंबर था वन थर्ड। वाजपेयी गवर्नमेंट ने देखा कि बहुत ज़्यादा इनफेक्टिव हो गया लॉ, इतना ज़्यादा इसका इंपैक्ट नहीं पड़ रहा, इसलिए उन्होंने इस नंबर को चेंज करके टू थर्ड कर दिया और इस लॉ को और ज़्यादा स्ट्रिंजेंट कर दिया। अब इस पूरे के पूरे लॉ पे कोर्ट की क्या प्रतिक्रिया है, कोर्ट क्या क्या कहता है अलग अलग समय पे। देखो, किहोतो होलोहन जो है वो पहला केस आया इस anti defection law आने के बाद, 1993 का केस है। यहाँ पे कोर्ट ने कहा कि स्पीकर की बजाय एक ट्रिब्यूनल आप स्टैब्लिश कर सकते हो। वैसे तो यहाँ पे ये कहा गया था कि स्पीकर एक ट्रिब्यूनल की तरह काम करता है, तो स्पीकर को अब ए पार्टिजन मैनर में, नॉन पार्टिजन मैनर में काम करना चाहिए। यूजुअली कई बार देखा गया है कि स्पीकर जो होते हैं वो अपनी अपनी रूलिंग पार्टी के अकॉर्डिंग या अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशंस के अकॉर्डिंग डिसीजंस देते हैं। तो यहाँ पे यही कहा गया है कि आप यहाँ पे एक कोर्ट की तरह, ट्रिब्यूनल की तरह काम करते हो, तो फिर आपको principle of natural justice follow करना चाहिए, आपको ए पार्टिजन रहना चाहिए। दूसरी बात यह भी कहा गया कि स्पीकर के एक्शंस का हम जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं। तो जो पैराग्राफ सेवन था इस शेड्यूल टेन का, उसको हटा दिया कोर्ट ने, नल एंड वॉइड कर दिया। कहा अगर स्पीकर कोई भी डिसीजन लेते हैं और वो डिसीजन अगर मेलाफाइड है, परवर्सिटी पे लिया गया है, तो हम उसका जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर हमें लगेगा कि स्पीकर का डिसीजन गलत है तो हम उसको रिजेक्ट भी कर सकते हैं, उसको नलीफाई कर सकते हैं कि अगर स्पीकर ने पॉलिटिकल बेसिस पे ही डिसीजन लिया है। एक रिफॉर्म और बताया गया था कि स्पीकर की बजाय ये पावर आप गवर्नर और प्रेसिडेंट को दो, जैसे आप बाकी डिस्क्वालिफिकेशन के केस में देते हो, क्योंकि स्पीकर यहाँ पे एक पॉलिटिकल पोस्ट जो है, जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, वो एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी से जुड़ी रहती है। स्पीकर जो है पॉलिटिकल पार्टी के होते हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी के फेवर में ही डिसीजन देंगे। और ऐसा हमने अक्रॉस the country बार बार देखा है, कर्नाटका असेंबली में भी हमने देखा ऐसे केसेस बहुत आए हैं। तो इसी के लिए यहाँ पे कोर्ट ने कहा कि स्पीकर को एक ट्रिब्यूनल की तरह नॉन पार्टिजन मैनर में प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के नाम पे काम करना चाहिए। साथ ही साथ अगर एक वॉलेंट्री रेजिग्नेशन हो जाता है तो इसके लिए रवि एस नायक एक जजमेंट आती है। अब यूजुअली क्या होता है, मेंबर ऑफ parliament जो है वो रिजाइन करना चाहते हैं, लेकिन स्पीकर को लगता है कि इनके रिजाइन करने से हमारी पार्टी गिर जाएगी, उसी पॉलिटिकल पार्टी के हैं जिसके स्पीकर हैं, वो उस मेंबर को रिजाइन ही नहीं करने देते, उसका रेजिग्नेशन रख के बैठ जाते हैं। तो यहाँ पे कोर्ट ने कहा कि मेंबर को फ्री विल से अगर वो रिजाइन कर रहा है तो स्पीकर रेजिग्नेशन को नहीं रोकेंगे, ठीक है। स्पीकर को रेजिग्नेशन लेना पड़ेगा और अगर वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर दे, कर लेते हैं तो उनको डिफेक्शन में बाहर निकाल दो हाउस से, बात खत्म हो जाती है। आप उनका किसी भी तरह का रेजिग्नेशन नहीं रोकेंगे। आपको कंडक्ट देखनी है मेंबर की क्या है, अगर उसकी कंडक्ट फ्री विल है तो फिर वो रेजिग्नेशन आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सेम सिनेरियो आया था 2018-19 में कर्नाटका असेंबली में, 2019 में कर्नाटका असेंबली में कांग्रेस के जो स्पीकर थे वो कांग्रेस के एम एल एस का रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, तो वो कोर्ट गए और बाद में रेजिग्नेशन को उन्होंने अप्रूव कराया और कोर्ट ने कहा कि इनको रिजाइन करने दो। आगे एक और केस अभी हाल ही में 2020 में आया है, केशोराम मेघचंद्र केस। इसमें कोर्ट ने इस पूरे के पूरे शेड्यूल 10 को और ज्यादा स्ट्रेंथन करने की बात की है। कोर्ट कह रहा है कि शेड्यूल 10 काफी वीक है, अपने पर्पस को फुलफिल नहीं कर पाता, डिफीट कर देता है। तो सबसे पहली बात कोर्ट ने यहाँ पे कहा कि 3 मंथ के अंदर अंदर आपको डिफेक्शन पे एक डिसीजन लेना पड़ेगा। यूजुअली क्या होता है, स्पीकर्स बहुत लंबे समय तक इस डिफेक्शन के प्रोसेस को टांग के रखते हैं, और क्योंकि देखो वो कहीं ना कहीं हॉर्स ट्रेडिंग में लगे रहते हैं, सब जानते हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग होगी, इधर के एमपीज उधर खरीदे जाएंगे, उधर बेचे जाएंगे, उन्हें रोका जाएगा। तो इन सब के चलते ये सारी चीज़ें कोर्ट ने कहा कि 3 महीने के अंदर अंदर आप प्रोसीडिंग्स को फिनिश करो। साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि एक ट्रिब्यूनल बनाओ, जब भी डिफेक्शन के केसेस को आपको डील करना है तो एक ट्रिब्यूनल बनाओ जिसमें रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज हों, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हों, इस तरह के लोगों का एक ट्रिब्यूनल होना चाहिए, वो ही डिसाइड करे और प्रेसिडेंट के पास पावर होनी चाहिए डिफेक्शन के केस में डिस्क्वालीफाई करने की। तो बार बार कोर्ट कहता है कि इस लॉ को स्ट्रेंथन करने की जरूरत है, नहीं तो ये लॉ अपना पर्पस सर्व नहीं कर रहा। हमने देखा 1985 के बाद लॉ आया है, उसके बाद भी बहुत ज़्यादा डिफेक्शंस जो हैं, पॉलिटिकल डिफेक्शंस रोके नहीं गए। आपने देखा आए दिन पॉलिटिकल डिफेक्शंस होते रहते हैं, जगह जगह पे रिजॉर्ट्स बुक किए जाते हैं एमपी एमएलएस के खरीदने बेचने के लिए, और इस खरीदने बेचने को बहुत अच्छी टर्म दी गई थी, अमेरिकन डेमोक्रेसी से आई थी हॉर्स ट्रेडिंग, घोड़ों का खरीदना बेचना, ठीक है। तो हमारे एमपीज एमएलएस को यहाँ पे हॉर्स ट्रेडिंग के टर्म के साथ रिलेट किया जाता है। कुछ और रिफॉर्म्स भी कहे गए हैं कि वॉलेंट्री गिविंग अप मेंबरशिप की डेफिनेशन यहाँ पे दो कि अगर कोई एमपी वॉलेंट्री अपनी मेंबरशिप दे रहा है तो उसे डिफेक्शन, आप उसकी मेंबरशिप जो है वो उसको छोड़ दोगे और उसको डिफेक्शन में चार्ज करके हटा दोगे, उनके रेजिग्नेशंस को रोकोगे नहीं। पॉलिटिकल पार्टीज को भी थोड़ा सा विप पे कंट्रोल रखना चाहिए, ये भी एक सजेशन कहा गया है। कहा जाता है विप एक अलग, एक बहुत अनडेमोक्रेटिक मुद्दा है, विप पे हम एक अलग वीडियो लेके आएंगे तो वहां पे इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन का रिकमेंडेशन भी लेना चाहिए टेंथ शेड्यूल के डिस्क्वालिफिकेशन के लिए। अगर आप टेंथ शेड्यूल में किसी को डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं, किसी एमपी को, तो स्पीकर जो है वो इलेक्शन कमीशन से पूछें और साथ ही साथ इलेक्शन कमीशन जो है वो और प्रेसिडेंट और गवर्नर जो है उनको आप ये पावर दें और इलेक्शन कमीशन की जो भी डिसीजंस आएंगी वो बाइंडिंग बनाएं आप उस ऑफिस पे। तो आइडिया बस यही है कि इस इस लॉ को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना है, तभी पॉलिटिकल डेमोक्रेसी ठीक से फंक्शन कर पाएगी। तो आशा करता हूँ ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही होगी। UPSC IAS के हमारे प्री कम मेंस के स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ हैं, इन्हें आप अवेल करिए। मिलते हैं अगली ऐसी किसी सीरीज़ में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.